आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस की ओर। कपड़े फाड़े, प्राइवेट पार्ट से छेड़छाड़ की, दौड़ा दौड़ा कर पीटा, बीच सड़क बीजेपी नेता ने तार तार कर दी टीचर की इज्जत। हाथ में पिस्टल लेकर घर में घुस गए दो बदमाश, मार्शल आर्ट में ट्रेन मां बेटी ने कर दी धुलाई। मुंबई गोरखपुर गोदाम एक्सप्रेस की दो बुगियों में भीषण आग, अपडेट जारी। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। कपड़े फाड़े, प्राइवेट पार्ट से छेड़छाड़ की, दौड़ा दौड़ा कर पीटा, बीच सड़क बीजेपी नेता ने तार तार की टीचर की इज्जत। मध्य प्रदेश के इंदौर जिले से महिला टीचर को सड़क पर दौड़ा दौड़ा कर पीटने का मामला सामने आया है। टीचर के कपड़े फाड़ दिए गए हैं, उसके प्राइवेट पार्ट्स के साथ भी छेड़छाड़ की गई। यह पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। मामला बानगंगा का बताया जा रहा है। बीजेपी नेता ने महिला टीचर को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। मिली जानकारी के मुताबिक बानगंगा में महिला टीचर को बीजेपी नेता ने बीच सड़क दौड़ा दौड़ा कर पीटा है, उसके कपड़े फाड़ दिए और प्राइवेट पार्ट्स के साथ छेड़छाड़ भी की है। बीजेपी नेता की यह शर्मनाक करतूत सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हो गई है। सीसीटीवी फुटेज में आप देख सकते हैं कि बीजेपी नेता का परिवार महिला टीचर के साथ मारपीट कर रहा है। इस दौरान महिला नीचे गिर जाती है, जिसके बाद बीजेपी नेता का परिवार वापस घर में घुस जाता है। पीड़िता टीचर ने अपनी एफआईआर में बीजेपी नेता के परिवार पर गालियां देने और जान से मारने की धमकी देने का आरोप लगाया है। मामला 21 मार्च का है। सीएम हेल्पलाइन नंबर पर शिकायत करने पर भड़का बीजेपी नेता का परिवार। बताया जा रहा है कि महिला टीचर ने सीएम हेल्पलाइन नंबर पर शिकायत की थी, जिससे बीजेपी नेता के परिवार ने उसके साथ मारपीट की। वहीं इस घटना से टीचर काफी आहत है। उसका कहना है कि क्या यही दिन देखने के लिए सीएम मोहन यादव को वोट दिया था। महिला टीचर ने आत्महत्या की धमकी दी है। उनसे कहा कि कोटा के बाद अब इंदौरा में बड़ा कांड होगा। वहीं पुलिस ने मामले में आईपीसी 1860 की धारा 323, दो सौ चौरानवे, 506 और 34 के तहत एफआईआर दर्ज की है। दोनों पक्षों के बीच काफी दिनों से विवाद चल रहा था। टीचर के साथ मारपीट करने वाला शख्स बीजेपी का मंडल अध्यक्ष बताया जा रहा है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। हाथ में पिस्टल लेकर घर में घुस गए दो बदमाश, मार्शल आर्ट में ट्रेन मां बेटी ने कर दी धुलाई। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में एक मां बेटी की बहादुरी ने दो हथियारों से लैस अपराधियों के मसूबे को नाकाम कर दिया। आरोपी गुरुवार को दोपहर में उनके घर में लूटपाट करने के लिए घुसे थे, लेकिन मां बेटी के आगे उनकी एक न चली। इन मां बेटी को पुलिस ने उनकी बहादुरी के लिए सम्मानित किया है। यह मामला सिकंदराबाद में बेगमपेट का था क्षेत्र का है, जहां पर एक घर में दो शख्स पिस्टल लेकर लूट के इरादे से घुस गए। इस दौरान उन्होंने हेलमेट भी पहना रखा था। घर में घुसने के बाद वे वहां रहने वाले लोगों से जेवरात और कीमती सामान की मांग कर रहे थे, लेकिन मां बेटी की बहादुरी के कारण वे दोनों अपने इरादे में कामयाब नहीं हो सके। रिपोर्ट्स के मुताबिक बयालीस साल की अमिता मेन होत और उसकी बेटी घर पर थी, तभी दोपहर में दो बजे दरवाजे की घंटी बजी। घरेलू सहायिका ने दरवाजा खोला तो दो लोगों ने उससे कहा कि उन्हें एक पार्सल देना है। सहायिका ने उन्हें बाहर इंतजार करने के लिए कहा, लेकिन उनमें से एक अपराधी ने बंदूक निकाल ली और उन, उनके साथ प्रेमचंद ने घरेलू सहायिका के गले पर चाकू रख दिया। इसके बाद वे दोनों जबरन घर के अंदर घुस गए। उन्होंने कहा कि सारा कीमती सामान उन्हें सौंप दिया जाए, लेकिन उन अपराधियों के लिए दुर्भाग्य की बात थी कि घर मालकिन ने मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग ले रखी थी। उन्हें माँ बेटी की जोड़ी हिम्मत का अंदाजा नहीं था। अमिता मनहोत रिटेक मन्नोत और उनकी बेटी ने उन अपराधियों पर हमला कर दिया। बड़ी मुश्किलों से वे जान बचाकर घर से भाग निकले। हालांकि बाद में उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इससे जुड़ा एक वीडियो भी सामने आया है। इसमें मां बेटी बहादुरी से उन अपराधियों का मुकाबला करते हुए दिखाई दे रही है। वहीं वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों की निगरानी में बेगमपेट पुलिस मामले की जांच कर रही है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। मुंबई गोरखपुर गोदान एक्सप्रेस की दो बुगियों में भीषण आग। महाराष्ट्र के नासिक रोड रेलवे स्टेशन से बड़ी खबर सामने आ रही है। मिल रही जानकारी के मुताबिक नासिक रोड रेलवे स्टेशन पर गोदान एक्सप्रेस की दो बुगियों में भीषण आग लग गई। यह आग सामान डिब्बे में लगी है। फिलहाल जान माल के नुकसान की तत्काल कोई रिपोर्ट नहीं है। रेलवे ने दी ये जानकारी के मुताबिक दो बुगियों में आग लगी थी। इस मामले की जानकारी देते हुए रेलवे की ओर से कहा गया कि नासिक स्टेशन के पास एक हादसा हुआ है। आग लगने के बाद प्रभावित सीटिंग कम लगेज रैक कोच को 20 मिनट के भीतर ढाई बजे से लेकर तीन दस मिनट तक ट्रेन से अलग कर दिया गया। ट्रेन तुरंत अपनी यात्रा फिर से शुरू कर देगी। रेलवे प्रवक्ता ने बताया कि घटना के कारणों की जांच की जा रही है। त्वरित कार्रवाई की गई। आग बुझाने वाले यंत्रों का उपयोग करके आधे घंटे के भीतर धुआं बुझा दिया गया। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से M N S news T app download करें। इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारे चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं। W W dot M N S news T dot com पर। फिलहाल वक्त तो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बनी रही MNS NEWSTV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।